जय हिंद दोस्तों, प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना का तरफ से एक बड़ी न्यूज़ यानी कि बड़ी खबर सभी लाभार्थी को अब तक मिल चुका है कि नरेंद्र मोदी जब प्रधानमंत्री तीसरी बार के लिए पहली दिन शपथ लिया था, उसी दिन किसानों के लिए बीस हजार करोड़ ट्रांसफर कर दिया है। ये जो बीस हजार करोड़ है किसान सम्मान निधि योजना का पैसा देने के लिए ट्रांसफर किया है, लेकिन किसान सम्मान निधि योजना का तरफ से जो इंस्टॉलमेंट है इस बार सत्रह नंबर का इंस्टॉलमेंट आने वाला है। यह सत्रह नंबर का इंस्टॉलमेंट जून की अठारह तारीख को आ सकते हैं, लेकिन इसका ऊपर अब तक किसान सम्मान निधि योजना का जो वेबसाइट है वेबसाइट पर अपडेट नहीं हुआ है। जब तक वेबसाइट पर अपडेट नहीं होगा तब तक श्योर नहीं कह सकते कि अठारह जून को ही पैसा आएगा। ये आपको अठारह जून मिल भी सकता है, नहीं भी मिल सकता है, लेकिन जून महीना को यानी कि इसी महीना को किसान सम्मान निधि योजना का तरफ से सत्रह नंबर का इंस्टॉलमेंट मिलेगा, यह तो हंड्रेड परसेंट है। लेकिन सबसे बड़ी प्रॉब्लम तो ये आ रहा है कि सत्रह नंबर का इंस्टॉलमेंट तो तुरंत दस से पंद्रह दिनों के अंदर ही किसानों का खाता पर रिसिप्ट हो जाएगा, लेकिन अब तक किसानों का इस पर यानी कि आपने जो प्रोफाइल है प्रोफाइल पर कुछ भी अपडेट नहीं हुआ है, कोई भी चेंज नहीं हो रहे, पहले जैसा सेम टू सेम है। उन सभी लाभार्थी का मन में ये डाउट है कि जो वंचित किसान है, वंचित किसानों को पैसा मिलेगा कि नहीं, और जो आने वाला इंस्टॉलमेंट है ये इंस्टॉलमेंट लाभार्थी को मिलेगा कि नहीं, इसके बारे में बहुत सारे किसान कंफ्यूज है। लेकिन हम इस वीडियो में जिस डिस्कस करेंगे जिन लाभार्थी का अब तक एफ टी ओ प्रोसीड नो से येस नहीं हुआ है, उन सभी लाभार्थी का एफ टी ओ प्रोसीड नो से येस कब होगा और करने के लिए क्या करना होगा, कुछ प्रोसेस बाकी है कि नहीं, ये सभी जानकारी हम इस वीडियो में शेयर करेंगे। सबसे पहले तो सभी लाभार्थी को अपने स्टेटस को ओपन करना होगा। स्टेटस ओपन करने के लिए फार्मर कॉर्नर पर आके नो your status पर क्लिक करके आप रजिस्ट्रेशन नंबर डाल के सभी लाभार्थी अपने स्टेटस को ओपन कर लीजिएगा। अगर आपके पास रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं है तो नो your registration number पर क्लिक करके आप मोबाइल यानी कि आधार नंबर दोनों में से कोई एक नंबर डाल के ओटीपी वेरीफाई करके आप अपने रजिस्ट्रेशन नंबर को निकाल सकते हैं। रजिस्ट्रेशन नंबर निकाल के सिंपली आपको इसमें पेस्ट करना है, उसके बाद कैप्चा आप डाल के गेट ओटीपी पर क्लिक करना है। करने के बाद आपकी जो भी प्रोफाइल है ये तो ओपन हो जाएगा, लेकिन आपको ओटीपी वेरिफिकेशन करना होगा। अगर आपका ओटीपी आपके मोबाइल नंबर पर रिसीव नहीं हो रहे, इसके लिए आप स्टेटस कैसे चेक कर सकते हैं, वीडियो चाहिए तो कमेंट डाल दीजिएगा, वरना मुझे व्हाट्सएप पर अपने रजिस्ट्रेशन नंबर डाल दीजिएगा, आपको सत्रह नंबर का इंस्टॉलमेंट मिलेगा कि नहीं हमारी तरफ से आपको बता दिया जाएगा। सबसे पहले तो आपको स्टेटस पर आने के बाद पर्सनल इन्फॉर्मेशन मिलेगा जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। सिर्फ आप एक ही पॉइंट को फॉलो कीजिएगा, पर्सनल इन्फॉर्मेशन में आपका मोबाइल नंबर इस पर शो कर रहा है कि नहीं। उसके बाद जाना होगा एलिजिबिलिटी स्टेटस पर। एलिजिबिलिटी स्टेटस पर आपका लैंड सेटिंग, ई के वाई सी और आधार सेटिंग तीनों पॉइंट सही रखना होगा। अगर आपका इसमें आधार बैंक सेटिंग स्टेटस नो होगा तो पैसा नहीं मिलेगा, लैंड सेटिंग नो होगा तो पैसा नहीं मिलेगा, ई के वाई सी नो होगा तो पैसा नहीं मिलेगा। अगर आपका ये तीनों पॉइंट सही आ रहे हैं, अभी आपको जाना होगा लेटेस्ट इंस्टॉलमेंट डिटेल्स पर। जिन जिन लाभार्थी का एफ टी ओ प्रोसीड नो आ रहे हैं उन सभी लाभार्थी को क्या करना होगा, सबसे पहले फॉलो करना होगा कि इसमें आपको क्या रीजन बता रहे हैं। अगर आपका एफ टी ओ प्रोसीड नो आ रहा है और रीजन की जगह आधार बैंक अकाउंट Not seeded आ रहा है, तो आपको क्या करना होगा, अपनी जो आधार कार्ड और पैन कार्ड है ये दोनों से आपको पोस्ट ऑफिस पर खाता खोल के अपने आधार डीबीटी को एक्टिव करना होगा। दूसरे सवाल आता है कि जिन लाभार्थी के not eligible आ रहे हैं उनको भी अपने पोस्ट ऑफिस पर खाता लिंक करना होगा। जिनका अनट्रेसेबल बेनिफिशियरी है उनको भी आपको आधार कार्ड से, पैन कार्ड से पोस्ट ऑफिस पर खाता खोल के लिंक करना होगा। जिनका इसमें आ रहा है कि अंदर एज आ रहा है यानी कि लैंड होल्डर not करके आ रहा है, उन सभी लाभार्थियों को कृषि विभाग में जाके वेरिफिकेशन करना होगा। अभी हम सबसे मेन टॉपिक पर बात करते हैं कि जिन लाभार्थी का अब तक एफ टी ओ प्रोसेस नो से येस नहीं हुआ है उन सभी लाभार्थी क्या प्रोसेस उठा सकते हैं। कुछ भी प्रोसेस किसानों के हाथ पर नहीं है जो आप एफ टी ओ को येस कर सकते हैं। एफ टी ओ येस करने का जो प्रोसेस है ऑटोमेटिक है। एफ टी ओ का फुल मीनिंग होता है फंड ट्रांसफर ऑर्डर। जब भी आपका ट्रांसफर ऑर्डर सक्सेस होगा तब भी आपका एफ टी ओ येस कर दिया जाएगा। लेकिन आपको एफ टी ओ खुद से करने के लिए कोई भी प्रोसेस नहीं बाकी, लेकिन आपको तीन चार काम करके रखना होगा। जैसे कि आपने जो अकाउंट है या पोस्ट ऑफिस पर खाता खोल के अपने आधार कार्ड को लिंक करना होगा, ये पहली काम करना होगा। दूसरा है आपका ई के वाई सी करना होगा। तीसरा आपका लैंड सेटिंग को येस रखना होगा। ये तीनों काम सही करके रखने से, डीबीटी को ओके करके रखने से आपका जो भी इंस्टॉलमेंट है यानी कि जो भी एफ टी ओ प्रोसीड नो के वजह से रुका हुआ है, ये पैसा सत्रह नंबर का इंस्टॉलमेंट के टाइम आपको हंड्रेड परसेंट मिल जाएगा। अभी हम ये वीडियो का लास्ट टॉपिक बात करते हैं कि एफ टी ओ येस कब से होना शुरू होगा। देखिए एफ टी ओ का काम ऑलरेडी जारी हो चुका है, बहुत सारे लाभार्थी का एफ टी ओ प्रोसीड येस हो चुका है। पंद्रह जून के बाद कंप्लीटली यानी कि फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा किसानों का एफ टी ओ नो से येस होने का जो प्रोसेस है एफ टी ओ येस दिखाई देगा। अगर आपका एफ टी ओ प्रोसेस दिखाई नहीं दे रहा है तो आप पी एफ एम एस वाली ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके भी आप चेक करा सकते हैं, पेमेंट वाली ऑप्शन पर आपका पेमेंट अप्रूव हुआ कि नहीं। अगर आपका पेमेंट अप्रूव हो चुका है तो आपको हंड्रेड परसेंट पैसा मिलेगा। एफ टी ओ नौ से येस आपका उस दिन भी हो सकते हैं जिस दिन पैसा जारी करेगा। अगर आपको एफ टी ओ प्रोसीड नो आ रहा है, इसके लिए आप परेशान हैं तो आप घबराने का बात नहीं, आप सिर्फ दो तीन चार वेरिफिकेशन करके रखिएगा। और एक बात है दोस्तों, मैं आई बटन पर एक वीडियो का लिंक दे दूंगा, आप लोग वो वाली वीडियो जरूर देखिएगा, आपको और भी ज़्यादा समझ में आ जाएगा। तो दोस्तों इसी वीडियो के अंदर अगर आपको और भी जानकारी चाहिए तो कॉमेंट डाल दीजिएगा। आज की वीडियो इतना तक है। जय हिंद, जय भारत।